अलो फ्रेंट्स वेलकम टू मावी चैनल आज आपके समने फिर से एक नए वीडियो लेकिया हूँ आपने थम्डेल में देखा रहेगा येस आज हम लोग इंडियन रेलवेस में जो टेंडर है जो कांट्रेक्टर कैसे बनते है वही देखेंगे सिंपल दरगी से बताऊंगा प्लीज ज्यान से देखिए वीडियो पूरा अन तक देखिए और वीडियो अच्छा लागी तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरना मत बुलिए तो चलिए शूरू करते हैं बर जान से पले जो मेरे नए वीवर से जो मिचे फर्स टा तो इसको सिंपली से यहां से क्लोज कर देंगे यह देखिए इंडियन रेलवे इप्रोक्यूर्मेंट सिस्टम यह इनका ओफिशल वेबसाइट है गवर्मेंट का हमारा टॉपिक है कॉंट्रेक्टर कैसे बनना है यहां और कैसे यहां पर टेंडर सब्मिट करना है तो यह आप लॉगिन देख रहे हो यहां से हम लॉगिन करके टेंडर भर सकते है बट अभी हमें टेंडर कहां पर दिखने तो यहां पर लिखा है simply search e-tender यहां पर जैसे क्लिक करेंगे आपको टेंडर सब मिल जाएंगे यहां पर लिखा है all active tenders यहां पर क्लिक करना है तो टेंडर यहाँ पे available है ok तो बहुत सरे tender है आप जाकि one by one देख सकते हो अभी main topic है हमें vendor कैसे बनना है यहाँ पे contractor कैसे बनना है तो इसको मैं simply back कर देता हूं यहाँ से back कर देता हूं इसको यहाँ से close कर देता हूं यहाँ पे लिखा हूँ है e-vendor contractor यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूं जैसे क्लिक करूँगा यहाँ चार option आएंगे first initiate request मतलब जो first time आप कर रहे हो तो कहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर करना है continuation करना है मतलब आपने पहले किया रहेगा उसको कुछ बाकी रहे गया है half information तो यहाँ पर करना है and proceed करूँगा जैसे proceed करूँगा यह पेज आएगा देखिए ध्यान से पढ़िए note 5 जो total लिए हुई है बहुत important है यहाँ पर clearly mention किया हुआ है कि कैसे registration करना है और कैसे करना है तो simply आपको एक manual बताता हूं आपको मैं पूरा guide करूँगा कि manual कैसे करना है because आपको मेरी दरुद नहीं पड़ेगी आगे इससे इसमें registration करना है simply उन्हेंने manual दिया है आपको मैं इसको click कर देता हूं और यह open हो जाएगा PDF form में है तो हमने यह तो step clear कर लिए है हमें जाना है सिधा यह step पे जैसे मैंने बुला था कि कहाँ पे आपको करना click new vendor as a contractor यह पे click करेंगे आपको DSE digital signature होना बहुत important है class 3 का यह पे मांगा गया है देखेंगे यहाँ पे पीछे click करके दिखा था हूं class 3 digital signature certificate with the firm name तब को class 3 digital लगे यह आपे registration करने के लिए तो simple तरीक से आपको बताँगा java install कर लिए यह जो step by step दी हुई है pdf में यह आपको सिफ follow करने है बागी कुछ भी follow मत करें किसी सो पूछने की जरूरत नहीं है आपको यह step follow करने है आपका vendoration आपका contractor यहापे हो जाएगा तो इसलिए आगे बढ़ते है जैसे मैंने बढ़ा था कि first time करें यहापे click करना है proceed करना है step first यहापे लिखा हुआ है already आपको यहापे click proceed करने से पहले जैसे मैंने बताए यह जो form है इसको मैं proceed करने से पहले मुझे यहापे usb token लगाना पड़ेगा but अभी फिलाल मेरे पास usb नहीं है और मुझे इसमें registration नहीं करना है because मैं आपको इस एक information के लिए यह video बना रहा हूँ तो कैसे करना है यहापे मैं registration नहीं कर सकता है तो यहापे digital signature लगाना है और आगे बढ़ना है without digital signature आगे नहीं जाएगा जैसे यहापे लगा हूँ है आपको select करना है digital signature then आगे बढ़ना है बात में जो भी अभी categories है वह आपको यहापे fulfill करनी है थोड़ा zoom करके बताता है यह रखिए address, landland number जो भी आपके information जो common सब जगह पे होता है registration वही आपके करना है और यहापे step by step आपको follow करना है कुछ भी miss मत किजिए genuine information दीजिए because the government का portal है आपको कुछ fake information नहीं दिनी है हमें अच्छे से काम करना है तो यह ही है अगर आपको आप details में पढ़ना चाहोगे तो पूरा एक बार एक बार मुझे मुझे एक बार message कर दिए आपको guide कर दूँगा यहापे दिए सब लोग यहापे जाके अपना registration कर सकते like proprietor partnership limited company है public limited company है government कोई है तो individual कोई है तो सब जाके आपने आप registration कर सकते हो बहुत simple steps में बताया है यह इन्होंने अच्छा बनाया है कि किसी को पुछने की जरूरत ने पूरा PDF form ही बता दिया कि कैसे कौन से step follow करने है और आके जासके कैसे होने वाला है registration ओके तो यह ही है पूरा step आप एक बार please go through कर लीजिए प्रॉपर तरीके से और एक बार vendor stream proper हो जाएगा तो आपको बस जाके login करना यहाँ पर जैसे आपको बताता हूँ इसको मैं आपर बैक कर देता हूँ या फिर एक नया open कर देता हूँ IR EPS जैसे क्लिक करेंगे आपको user id and password आ जाएगा simply आपर login पर क्लिक करना है यह tender पर क्लिक करना है और आप यहाँ पर जाके user id password डालके अपना tender यहाँ पर submit कर सकते हो यही था simple step बस आपको आपको अच्छा लगा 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 फिर भी आपको कुछ भी समझ मैं तो यसे मैंने बोला अलड़ी मेरी अलड़ी एक announcement की थी आपको मैं help करूँगा तो प्लीज अगर आपको नहीं समझ मैं तो फिर मुझे comment कर लीजे मैं आपको help जरूर करूँगा तो बस आज की वीडियो बस इतना ही फिर मिलते एक नई वीडियो के थाथ तब तक के लिए बाइ-बाइ प्लीज वीडियो